महोदय जो एक के बाद एक आते हैं सारीरिक अवसक्ताएं यथा भोजन, कपड़ा, मकाएं और आराम जीवन की मौलिक अवसक्ताएं हैं दूसरे अस्तर पर आती हैं सुरच्छा और भविष्य के परती निश्चिंतता इनके लिए मनुस्य भाती भाती की वस्तूओं का संग्रह करता है फिर है समाजिक अवसक्ताएं जैसे अपने परिवार के भीतर और फिर बाहर के दूसरे लोगों से अच्छे संबन बनाए रखने के लिए समाजिक आर्थिक राजनेतिक और मनुरंजनात्म संगठन बनाना चौथे अस्तर पर हैं अहम सम्मंधी अवसक्ताएं जैसे आत्म सम्मान आत्म विश्वास और आत्म तूस्टी आदी आत्म परिदोस अर्थार्थ उन्नती विकास और ख्याती प्राप्ती की छमताओं को साकार करना वेक्ती की अन्तिम और उचितम अपेच्छाएं हैं इन अवसक्ताओं की पुर्ती के लिए मनुस अपने आसपास उपलब्ध परियावरन का दोहन करता है जल, थल, वायू ही नहीं, पेड, पौधो, पसू, पच्छी, जीव जन्तूं तक का उप्योग करता है सभी सक्तियों का यहां तक की सवल वेक्ती अपने से निर्वल वेक्तियों तक का दोहन करता है जो सोसन की सीमा तक पहुँच जाता है इसके लिए भाती-भाती की तकनीके खोजी और अपनाई जाती है प्रोदोईकी ने मनुस को भाती-भाती की अवसक्ता की वस्तूएं अभूत-पुरु परचूरता से देकर संतुष्ट किया और अवसक्ता की सीमा रेखा भी खिशकाई है बिलास्ता और सजावच की ऐसी सामग्री भी दी है जो अब बहुत कुछ आवसक्ताओं में गिनी जाने लगी है स्वचल वाहन, दूरदर्शन, धुलाई मसीन, सफाई मसीन, सिलाई मसीन, स्टोब चुलहे, मिक्सी, फ्रीज, आदी-आदी अब बहुत से लोगों के लिए अनिवार अवसक्ता की कोटी में आ गई है तकनीकी और अदोगिकी से यह सब संभव हुआ है किन्तु एक ऐसा अल्पवर्ग भी है जिसके लिए विलास्ता अवसक्ता की कोटी में आ चुकी है बिज्ञान की जन समदाय के लिए तो मौलिक निव्टम अवसक्ताएं भी विलास्ता ही बनी हुई है अदोगी करन के सहारे मनुष ने चितना भी विकास किया है उसे वा उनती कहकर संतोस करने लगता है और अपनी द्वैद प्रकित्ती के कारण यह ध्यान नहीं देता कि इस विकास से वर्गभेत पनपा है अमीरी गरीवी के बीच में खाई चोड़ी हुई है जो विक्ति मानव मानव की समानता समाजवाद या साम्मेबाद के गीत गाता है वही अपनी द्वैद प्रकित्ती के कारण अपने परियावरन यहां तक की मानव के भी सोशन के नए नए तरीके खोजता है यह सोशन बलतकार की सीमा तक पहुँच गया है मनुस्य ने अपनी बुद्धी का परियोग किया फल सरुप भाती भाती का अदोगी करण हुआ और जल थल वायू सब परदूशन के सिकार हो गए जितना ही अधिक विकास हुआ उतना ही अधिक बिनास हुआ प्राकृतिक संपदा का भीशन रास हुआ व्यापत वन बिनास से घूमी बंजर और मरुवस्थल बन गई एक बड़ा हवाई जहाज एक दिन में जितनी ऑक्सीजन खर्ज करता है उतनी ऑक्सीजन सत्रह हजार हेक्टेर वन में तैयार होती है और वन बचे ही कितने है इस उद्यो परदहान सबेदा का केंद्र पुंजी है और धर्म स्वार्थ है मनुष मनुष का सोशन कर रहा है देश देश का झाल सब्दों मनुष का व Disability broke proprio झाल सब्सक्र survey